झालावाड़ जिले में लोगों को शुद्ध पेयजल मुहैया कराने के उद्देश्य से सरकार की महत्वाकांक्षी योजना हर घर नल का जल अब तक अधर में लटका हुआ है। आलम यह है कि सरकार के द्वारा इस योजना पर करोड़ों खर्च करने के बावजूद भी लोगों तक शुद्ध पेयजल नहीं पहुंच पा रहा है। ताजा मामला भवानी उपखंड क्षेत्र के गांव चोरखेड़ी का सामने आया। जिले में इस योजना में न तो जीवन ही रह गया और न ही जल पहुंच रहा है। मिशन के तहत अफसरों ने लोगों के घरों में नल तो लगा दिए, लेकिन उसमें जल ही नहीं आता। इसके चलते आज भी इस गांव की अधिकांश महिलाएं कई मीटर पैदल सफर कर आहू नदी के गड्ढों से भरा पानी पीने के लिए मजबूर है। दरअसल जन स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग राजस्थान की ओर से जिले की ग्राम जल एवं स्वच्छता समिति पिपलाद पेयजल परियोजना तहसील पचपहाड़ में जल जीवन मिशन के तहत करीब स्वीकृति राशि नौ करोड़ छब्बीस लाख की लागत से चौदह ग्रामीण इलाकों में शुद्ध पेयजल पहुंचाने का काम कार्य आदेश के अनुसार संवेदक Bihani construction private limited Jaipur को दिया गया। इस कार्य को 23 जनवरी 2023 को पूर्ण हो जाना था। मिशन के तहत घरों में शुद्ध पेयजल पहुंचाने के लिए नल लगाए गए हैं। इनमें पेयजल की सप्लाई के लिए गांव झिकटिया में स्कूल भवन के पास टंकी का निर्माण भी हो गया और पेयजल लाइन भी बिछाई गई। लोगों ने नल कनेक्शन के लिए पंद्रह सौ रुपये भी जमा करा दिए गए, फिर भी नलों में पानी की बूंद नहीं पहुंच रही। ग्रामीणों ने बताया कि टंकी जिस जगह बनाई गई है वह गांव की बस्ती के लेवल से नीचे है, जबकि बस्ती ऊंचाई पर है। सरकार की गाइडलाइन में पाइपलाइन को तीन फीट अंदर डालना था, लेकिन ठेकेदार ने कहीं कहीं पर जमीन के ऊपर एवं अधिकांश जगह जमीन से दो से ढाई फीट ही बिछाई गई। इसके कारण अधिकांश स्थानों पर पानी लोगों के घरों तक आज तक नहीं पहुंच सका है। ग्रामीण आज भी पेयजल के लिए गड्ढे से गंदा पानी लेने के लिए मजबूर है।
सिंह वार्ड पंच हूँ मैं अलावा पंचायत से चोरखेड़ी का।
ये क्या मामला है पाइप का है?
ये मामला साहब जो जो लाइन डाली इन्होंने, एक नया गांव जा रही है और एक चोरखेड़ी में आई हुई है, तो अभी तक कोई पानी नहीं आया और इसमें कोई आईएएस मार्का नहीं है, सिर्फ डीएन डीएन का मार्का है बस, और कुछ कुछ भी नहीं इसमें।
तो ये कितना फुट ज़मीन के अंदर डाली गई है?
इसमें मैं जब खड़ा था उस टाइम पे यहाँ गांव में दो दो फुट या ढाई फुट के अंदाज समथिंग गड़ी हुई है अंदर। और ये अभी पुलिया पे ये दोनों पाइप यूं पड़े हुए हैं, ना तो इन्होंने कुछ बांधे कुछ करे और ना ही इसको दबाए, और पानी आएगा तो ये टूट जाएंगे।